जब वो बात कर रहे थे, तो उन्हें देखते हुए मेरे मन में ये बात आई, किसी वज़े से मेरा ध्यान शहीद दलजीत सिंग के परिवार के और गया, जो बहरैच के एक रो, गाउं में रहते हैं, मैं उनसे मिली थी, उनकी पत्नी पर मेरा ध्यान गया, जब मैं उनसे मिलने गई, उन्होंने मुझे कहा, उनकी एक 19 साल की बेटी है, एक 13 साल का बच्चा है, तो हमारी बातचीत हुई परिवार वालों से उन्होंने कुछ जादा कहा नहीं, चुप चाप बैठी थी, अंत में जब हम जाने वाले थे, तो मेरे पास आई, उन्होंने डर है, किसी वज़े से मेरा ध्यान उन पर गया, क्योंकि मैंने सोचा कि वो क्या सोच रहे होंगे, कि जिस सरकार के मंत्री के बेटे ने उनके पती को कुछला, जो प्रधान मंत्री उसी दिन, शायद उसके अगले दिन लखनव आये, या शायद उसके एक दो दिन पहले लखनाओं से उनका घर पंदरा मिनुट में बहुर सकते थे हेलिकॉप्टर में, वो क्या सोच रहे होंगे, कि ये प्रधान मंत्री हमारे यहां नहीं आये, कुछ बोला नहीं, उन्होंने पूरी तरह से हत्यारों का संग्रक्षन किया, आज भी उनके साथ मंच पर वो मंत्र खड़े हैं, वो आज माफी मांग रहे हैं, जब 600-700 किसान शहीद हो चुके हैं, क्यूं मांग रहे हैं, क्या ये देश समझ नहीं रहा है, कि चुनाओ आ रहे हैं, उनको लग रहा होगा परिस्तितियां ठीक नहीं हैं, विधान सभा के चुनाओ जो हैं, उनका सर्वे आया ह उसमें उनको दिख रहा है, कि परिस्तितियां ठीक नहीं हैं, तो अब चुनाओ से पहले वो माफी मांगने आ गए हैं, तो देखें, हमें समझना पड़ेगा, जो सरकार है, उसके ही नेताओं ने, किसानों को क्या क्या नहीं बोला, अंदोलन जीवी, गुंडे, भुजाती, देश द्रोही, ये सब किस ने कहा, जब ये सब कह रहे थे, तो क्या हुआ, प्रधान मंतरी जी चुप क्यूं थे, बलकि उन्होंने अंदोलन जीवी शब्द बोला, जब किसानों की हत्या हो रही थी, जब किसानों को मारा जा रहा था, जब लाठिया बरसाई जा रहой थी। जब उनको गिरफ़तार किया जा रहा था, तो कौन कर रहा था, आफी तो सरकार कर रही थी। आज आप आकर कह रहे हैं कि ये कानून आप रिपील करेंगे, तो हम कैसे भरोसा करेंं, हम आपकी नियत पे कैसे भरोसा करें, सब पश्ट है सामने है देश के मुझे खुशी इस बात की है कि ये सरकार समझ गई है कि इस देश में किसान से बड़ा कोई नहीं है इस देश में अगर एक सरकार किसान को कुचलने की कोशिश करती है और किसान खड़ा हो जाता है तो उस सरकार को अंत में जुकना ही पड़ेगा ये सरकार समझ गई है इस बात पर मुझे खुशी है और मैं कहना चाहती हूँ कि जो किसान शहीद हुए इस पूरे अंदोलन में कई किसानों के परिवारों से मैं पिछले पूरे साल में मिल रही हूँ मैं मिली हूँ मैं उनका दुख समझती हूं और हम सब को सबसे पहले उन्हें शद्धानजली देनी चाहिए अगर सरकार सचमुच सीरियस है तो उनके लिए जो कारवाई होनी चाहिए खासतोर से जो लखीमपूर खेरी में हुआ उस पर जो कारवाई सही धंग से होनी चाहिए वो करनी चाहिए मंत्री का बर्खास को बर्खास करना चाहिए और इस पूरे देश में जो किसानों की आवाज उठी है हम सब को उनके साथ हमेशा के लिए खड़ा रहना चाहिए किसान की बहुत समस्याएं हैं आज हर तरफ से मजबूर है हर तरफ से कर्ज में डूबा हुआ है मैं ललितपुर गई कि ललिट पुल में भी आपने देखा उंखाद की लाइन में खड़े खड़े उनकी मृत्य हो गई कुछ किसानों ने आत्म हक्ट्या की तो किसानों की जो समस्या है जिसके लिए किसान अंदोलन करें उसको ठीकतरे से समझना उनकी समस्यां faced को ठीक तरह से सुल जाने का करतव हम सब का है मैं यह भी कहना चाहती हूं कि मुझे खुशी है कि जितने भी विपक्ष के दल हैं सब ने पूरी तरह से समर्थन किया इस अंदोलन का और किसान डटे रहे हमारे भाई बहन जो डिली के बॉडर पे भी थे और तमाम प्रदेशों में सब डटे रहे और आज हम उन सब को धन्यवाद देना चाहते हैं जैसे मैंने कहा जो शहीद हुए उनको शद्धान जो देए उसको देखते वी पैसा लिया गया है कि आने वाले बहुत स्पाष्ट है यह बहुत स्पाष्ट है देखे जनता में बहुत विवेक है जनता सब कुछ समझ रही है और इतना समय क्यों इंतजार किया इतना समय क्यों इंतजार किया आप आज तक तो आप कुछ नहीं बोले एक बार आप बॉडर पे नहीं गये एक बार किसानों से मिलने नहीं गये एक बार बात्चीत नहीं कि जहां हत्याएं हो रही हैं वहां भी नहीं गया इतना पास आकर नहीं गया तो आज अचानक क्या हो गया है इस पास्ट है चुनावारा रहा है वहीं मैं कह रही हूं कि सबसे पहले तो उने श्रधानजली दीजिए ना जो शहीद हुए है उनके परिवारों पर आज भी क्या बीत रही है कि कृसरी कानुन किसांओ के बेंदरी करते था तो फिर भी के अभी лей है से जो और गलत अभी भी ङे पत्रौन पख्या नहीं एक डिचान वह कितार है इसकी आज हुचान कंगे लेकिन अभी थी नेते के लिफ कि डीजल के दाम क्या है डीजल के दाम सबसे बड़ा प्रभाव किस पर होता है खाद मिल नहीं रही है खाद की लाइन में लोग गुजर रहे हैं आप में पूर्च लिया आप पूर्च लिया है तो इसके लिए क्यों नहीं तो इसके लिए क्यों नहीं क्या इसके लिए भी कोई योजरा है कि जब चुनाओ पास आएगा तब हम दूम दाम से इसको करेंगे अभी क्यों नहीं करते हैं उनका स्टैंड बिल्कुल सही है क्योंकि जब इस सरकार की नियत पर भरोसा नहीं किया जा सकता इनका रुख रोज बदलता है तो ये बिल्कुल सही है कि पहले कानून रिपील करें ठीक दंग से फिर देखा जाए प्रियंक जी वन फिर लूज बदेखा इस पर ये आज़ भी यज यू यज यज फिर टो विंड बदेखा यूज रूड ये एंड विज अट इस प्रेखा बना पर यज बेंड रिखा यूज बदेखा यूज युज I feel that the people of India are extremely wise, frankly, there is no one wiser than the farmer, he knows what is good for him, he knows who stands up for him and he has seen what this government has done, not just with the farm laws, but progressively over the last seven years to weaken him and to ensure that agriculture is handed over to certain large industrialists, which will not ensure the safety and security of the farmer, farmer understands this absolutely. The people of India should not do anything. The farmers have not done this. We have all the farmers' responsibility. We are all working together with them and standing. But we are all working together with those who have done this. But the farmers have done this. I was just a little bit more. कानून देखिए यह जो आज हुआ है पूरी तरह से इसमें किसानों की जीत है और अहंकार की हार है तो सरकार समझ रही है कि जब देशवासी जब किसान खड़ा हो जाता है जब डटा रहता है तो उसी को जुखना पड़ता है और यह मेरी तो आशा है कि आगे भी जो गलत कारी यह सरकार करती है जो गलत कानून लाती है उनका विरोध होना चाहिए और और सबको एक बास एक जट होकर खड़ा होना चाहिए सरकार को जुखना ही पड़ेगा मेरे भाईіє ने शायद पिछले साल ही का था एक बैयान दिया था कि अंत में शुथ कार को जुखना ही पड़ेगा क्यूकि कि सान की जो शक्ति है इस देश में सबसे बड़ी शक्ति है अंदाता है इस देश का ये देश किसानों ने बनाए है उत्तरप्रदेश और पंजाब दोनों जगह चुनाओं पंजाब पर क्या असर पड़ेगा क्योंकि अमरेंदर सिंग वहाँ पर उन्होंने सबसे पहले स्वादस करने वालों मे इससे आपको कुछ समझना चाहिए देखिए पंजाब की जनता में बहुत विवेक है पंजाब को किसानों ने बनाया है किसान सब कुछ समझता है मुझे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है वो सब समझने की क्या हो रहा है सब देख रहे हैं पूरा देश देख रहा है कि कि इस तरहे से राजनीती हो रही है। मैं कह चुकी हूँ कि ये बहुत ही स्पष्ठ है कि जो चुनाओं की परिस्थियां उनको देखते हुए आज ये निर्ने लिया गया है। आदम कॉंपनसेशन को लेकिना रहा है।